नमस्कार दोस्तों, अस्सी शब्द प्रति मिनट की गति से अनसीन डिक्टेशन स्टार्ट होगा तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। भारतीय संविधान में हिंदी को भारतीय संघ की राजकीय भाषा के रूप में स्वीकार किया गया है। इस संवैधानिक व्यवस्था को मूर्त रूप देने के लिए केंद्रीय सरकार ने समय समय पर नियम बनाए और आदेश जारी किए हैं। इनके फलस्वरूप सरकारी कामकाज में हिंदी के प्रयोग को क्रमशः बढ़ाया जा रहा है। पिछले चार दशकों में सरकारी क्षेत्र में हिंदी की प्रगति पर जब हम दृष्टि डालते हैं तो यही देखने को मिलता है कि प्रगति का क्रम धीमा है। उन क्षेत्रों में जहाँ कार्यालयों में हिंदी भाषी या हिंदी का कार्य साधक ज्ञान रखने वाले अधिकारियों और कर्मचारियों की संख्या पर्याप्त है, वहाँ भी इसकी प्रगति जितनी होनी चाहिए उससे कहीं कम है। संवैधानिक व्यवस्था, आवश्यक मार्ग निर्देश, समुचित नियमों के बावजूद अगर प्रगति का क्रम अपेक्षा से कम है तो इसका कारण यही लगता है कि हिंदी में काम करने की योग्यता रखने वाले कर्मचारियों में अपेक्षित जागरूकता और उत्साह की कमी है। एक और तथ्य जो हिंदी के प्रयोग को बढ़ाने में आड़े आता है, वह है बदलाव के प्रति उदासीनता। अंग्रेज़ी में काम करने की आदत को थोड़े प्रयास से बदला जा सकता है, लेकिन इसमें अभ्यास को बदलने की बात है, इसलिए लोग टाल जाते हैं। वे यह नहीं सोचते कि इस प्रयास से वे न केवल अधिक कुशलता से अपना काम कर सकते हैं, बल्कि अपने सहयोगियों को भी प्रोत्साहित कर सकते हैं और प्रशासनिक कार्य की कुशलता और गति भी बढ़ा सकते हैं। एक जीवंत भाषा विकास और।
संवर्धन की निरंतर प्रक्रिया है। दैनिक प्रयोग से उसमें नए शब्द, नई अभिव्यक्तियों और नई शैलियों का समावेश होता है। भाषा अभिव्यक्ति का एक सशक्त माध्यम है। बिना भाषा के कोई भी अपनी अभिव्यक्ति नहीं कर सकता। जब हम अपने विचारों और भावनाओं को दूसरों तक पहुंचाना चाहते हैं तो उसके लिए जिस माध्यम की आवश्यकता पड़ती है उसे भाषा कहते हैं। भाषा में शक्ति निहित होती है जो हमारी चेतना को प्रखर करती है, विचारों को नई दृष्टि प्रदान करती है। नई विचार दृष्टि से हमारे ज्ञान का विस्तार होता है। ज्यों ज्यों हमारे ज्ञान का विस्तार होता है त्यों त्यों हम विभिन्न लोगों के संपर्क में आते हैं, विचार विनिमय करते हैं तो हमारे अनुभवों में वृद्धि होती है। भाषा से ही समाज में व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के साथ रिश्ता बनता है। यह रिश्ता प्रगाढ़ होता है भाषा से। भाषा से ही व्यक्ति का विकास होता है। इस दृष्टि से देखा जाए तो हाँ हिंदी हमारी संपर्क भाषा के रूप में व्यक्ति के विकास में सहायक तत्व बनकर सामने आई है। हिंदी भाषा हमारी राष्ट्रभाषा और राजभाषा है। राष्ट्रीय स्तर पर जितनी भी भाषाएँ हैं, उनमें हिंदी ही एक ऐसी भाषा है जिसे संपर्क भाषा का गौरव भी प्राप्त हुआ है, क्योंकि हिंदी जनता की भाषा है। आम आदमी के समझ में आने वाली भाषा है। जन अपेक्षाओं और उसकी भावनाओं की अभिव्यक्ति हिंदी में सहज रूप से हो सकती है।
इसका मूल कारण है हिंदी भाषा की जड़ें हिंदुस्तान की धरती में गहराई से जमी हुई हैं। हमारी लोक संस्कृति की पहचान हिंदी भाषा के माध्यम से ही हो सकती है। हिंदी भाषा किसी धर्म, जाति अथवा संप्रदाय विशेष की भाषा नहीं है, यह तो जन भाषा है। विराम समाप्त।